अगर हम इंसानों से कोई पूछे कि धरती पर रहने के लिए सबसे ज़रूरी क्या है, तो आप सभी लोग कहेंगे रोटी, कपड़ा और मकान। लेकिन इन सबसे भी ज़रूरी एक चीज़ जो है वह है oxygen, क्योंकि इसके बिना धरती पर रहना बिल्कुल भी असंभव है। पर कभी आपने सोचा है कि oxygen सिर्फ पाँच सेकंड के लिए धरती से गायब हो जाए तो क्या होगा? बहुत से लोग कहेंगे हम तो एक मिनट तक सांस रोक सकते हैं, तो पाँच सेकंड में ज़्यादा कुछ भी नहीं होगा। लेकिन यह भूलना नहीं चाहिए कि oxygen सिर्फ हम इंसानों के लिए नहीं बल्कि पेड़ पौधे, जानवर व लगभग धरती पर सभी के लिए सबसे ज़रूरी है। तो हम आपको बताते हैं कि अगर सिर्फ पाँच सेकंड के लिए धरती से oxygen खत्म हो जाए तो धरती का क्या हाल होगा। हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप और आपके परिवार में सभी लोग स्वस्थ होंगे। आप सभी लोगों के साथ मेरी ढेर सारी दुआएं। प्यारे व्यूअर्स, आप लोगों के नॉलेज के लिए मैं इस वीडियो को बनाने में काफ़ी कड़ी मेहनत और समय दिया हूं। मेरा हौसला बढ़ाने और इस प्रकार की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। मैं आपका बहुत आभारी रहूँगा। नंबर एक, सबसे पहले हमारी पृथ्वी की ऊपरी सतह पर मौजूद ओजोन परत गायब हो जाएगी, क्योंकि इस परत पर अधिकतर oxygen के अणु मौजूद होते हैं और oxygen खत्म होते ही यह परत गायब हो जाएगी। ओजोन परत हम सबकी सूरज की हानिकारक यू वी किरणों से रक्षा करती है, लेकिन ओजोन परत गायब होते ही धरती पर इतनी तेज गर्मी हो जाएगी कि घर से बाहर धूप में मौजूद लोगों के त्वचा में ज्वलन होने लगेगी और बहुत सी त्वचा संबंधित रोग होने की संभावना होगी। नंबर दो, oxygen न होने के कारण आसमान नीला कम और काला ज़्यादा दिखाई देने लगेगा। नंबर तीन, oxygen की कमी के कारण हमारे आसपास की हवा का दबाव कम होने के कारण हमारे कान के अंदर का हिस्सा फट जाएगा, क्योंकि oxygen कान तथा बाहर की हवा के दबाव को समान बनाए रखने में मदद करता है। साथ ही जीवित कोशिकाओं में भी oxygen मौजूद होती है, लेकिन oxygen न होने के कारण कोशिकाओं में सिर्फ हाइड्रोजन रह जाएगा, जिससे कोशिकाओं के फटने की संभावना भी बढ़ जाएगी। नंबर चार, oxygen के खत्म होते ही धरती की सतह दस से बारह किलोमीटर नीचे खिसक जाएगी, जिससे धरती में मौजूद सीमेंट व कंक्रीट के निर्माण से बने घर व इमारतें टूटने लग जाएगी। नंबर पाँच, पानी एच टू ओ यानी कि हाइड्रोजन व oxygen से मिलकर बना है, लेकिन oxygen न होने के कारण धरती पर मौजूद पानी वाष्प बनकर उड़ने लगेगा, जिससे बड़े-बड़े महासागर तेजी से सूखने लग जाएंगे और पानी में रहने वाले जीव का अस्तित्व भी संकट में आ जाएगा।
Number छः, गाड़ी के इंजन ईंधन को जलाने के लिए हवा में मौजूद oxygen का इस्तेमाल करते हैं और oxygen न होने के कारण गाड़ियां अपनी जगह पर रुक जाएगी और हवाई जहाज़ भी पाँच सेकंड तक धरती की ओर तेज़ी से गिरने लगेगी और अगर धरती से कुछ ऊपर ही उड़ रहे होंगे तो दुर्घटनाग्रस्त हो जाएंगे। तो आप लोग ने जाना कि सिर्फ पाँच सेकंड के लिए oxygen के धरती से गायब हो जाने के कारण धरती पर कितने संकट आ सकते हैं और धरती पर रहने वाले सभी जीव जंतु और पेड़ पौधों का अस्तित्व खतरे में आ सकता है। और अगर हम सब चाहते हैं कि भविष्य में कभी भी ऐसे संकट का सामना ना करना पड़े तो इनका एक ही उपाय है कि अधिक से अधिक पेड़ लगाएं और पेड़ों की कटाई कम करें, क्योंकि पेड़ कार्बन डाइऑक्साइड लेकर oxygen को छोड़ते हैं, जिससे धरती इंसानों के रहने योग्य बनती है। तो आप सबसे विनती है, save water, save tree and save humans.